एमल, मुझे तुमसे बहुत जुरुरी बात करनी, फ्लीज, दो मिट गाणी मेड़े एमल, फ्लीज फ्लीज, एमल मामी, मामी, वाट इस आपने मेरे सारे अकाउंट बन करवा दिये, मैं शॉपिंग करने गाई थी, ना मेरे डेबिट करड चल रहे और ना ही क्रेडिट करड हाँ, करवा दिये, तो आप मुझे कौनसी सज़ा दे रही है तुम्हे जो देना होगा ना, मैं खुद खरीद कर दूँगी, लेकिन उन लोगों पर खर्च नहीं करने दूँगी तुम्हे For God's sake मामी, मैं आपकी बेटी हूँ, कोई येर नहीं हूँ आज डाट जिन्दा होते, तो वो आपको मेरे साथ ऐसा करने नहीं देते अगर वो जिन्दा होते ना, तो इस तरह से तुम लोगों को मनमानिया न करने देते उन्हें अपने स्टेटिस का बहुत ख्याल था तुम्हारे सुस्रालबालों को पहले देनी चलता कर देते वो मामी, आज के जमाने में स्टेटिस को कौन देखता है? लोग शरीफ होने चाहिए बस जो गलती तुम लोग कर चुके हो ना, अब तुम्हारी बहन भी कर रही है और तुम दोनों समझाने की बजाए, इसे शेय दे रहे हो हमी फरी की शादी है थोड़ी सी शौपिंग तो करेगी, आईमा की तरह फजूल खर्ची तो नहीं करती उसके बिल्स पेग करकर के मैं पागल हो चुका हूँ तुम कौन सी खलती की सजार मिल रहे हैं मुझा है तो तुम कंट्रोल क्यू नहीं करते है उसे बहुत अकड़ा आगी है शादी के बाद से उसमें उसके भी सारे कार्ड्स ब्लॉक करवा दो एनी ने आज तक मुझसे कोई फर्माइश ने थी और नहीं मैंने उसे अपना कोई काड़ दी है अरे उसे जरूरत भी क्या है महरोज इतना कुछ तो छोड़कर गया है उसके लिए उसके अकाउंट में बहुत पैसा होगा मामी एनी ने महरोज भाई के पैसे आज तक इस्तमाल लिए तुम उसे जानते नहीं हो लेकिन मैं जानती हूँ बहुत चालाक और घटिया लड़की है सही वक्त का इंतजार कर रही होगी उफ़व आप लोग तो अपनी बहस में लग गए मेरा अकाउंट अक्टिव करवा दे मुझे शॉपिंग करनी है यहां कर आराम से बैठो फारिग होते हैं तो चलती हूँ मैं तुम्हारे साथ खुद दिलाती हूँ तुम्हें कुछ जोड़े और एकाट सेट फिलहाल इसी पर सबर करो बात में देखूंगी मैं अपनी शादी करेस अपनी पसंद से लूँगी ना मुझे उनकी पसंद कबूल है और ना ही आपकी फरी अभी भी वक्त है मैं तुमसे कह रही हूँ के सोच लो मैं सोच चुके हूँ